हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Uttarakhand Bhumi Classes में। तो आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं lab assistant वन दरोगा कनिष्ठ सहायक के लिए साइंस की प्रैक्टिस सीरीज की यहाँ पे पार्ट वन ये रहने वाला है। यहाँ पे विज्ञान आपको देखने को मिलने वाला है। देखिए 20 क्वेश्चन यहाँ पे लाए गए हैं, चैप्टर वाइज ये सीरीज आपकी चलने वाली है। और यहाँ पे देखिए अगर आपके 15 से ऊपर नंबर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन यहाँ पे 100% हो जाएगा। अगर कम नंबर आ रहे हैं तो आपको और तैयारी करने की यहाँ पे आवश्यकता है। तो आसान लेवल के क्वेश्चन रखे गए हैं, आसान भी है और कुछ यहाँ पे मॉडरेट लेवल पे आपको मिलने वाले हैं। lab assistant कनिष्ठ सहायक वन दरोगा के लिए काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। देखिए ये पार्ट वन इसलिए है क्योंकि यहाँ पे देखिए 2023 की बात करें तो इसमें हमारा ये आपका सीरीज जो चल रही है ये पार्ट वन वाली है। इससे पहले अगर 2022 की बात करें तो वहां पे देखिए आपको 45 प्लस वीडियो आपको मिलने वाली है आपको Telegram group पे। साथ ही आपको देखिए प्लेलिस्ट पूरा चेक कर लेना है एक बार, वहां पे आपको देखने को मिल जाएंगी कितने क्वेश्चन वहां पे आपको करा रखे हैं। अब बात करेंगे सबसे पहले क्वेश्चन की। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे आपका प्लाज्मा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस अवस्था में कण अत्यधिक ऊर्जा वाले होते हैं और अधिक उत्तेजित यहाँ पे होते हैं। पहला ऑप्शन आपको ये दिया हुआ है, कथन दिया हुआ है ये कण आयनीकृत गैस के रूप में होते हैं, फ्लोरेसेंट ट्यूब और नियॉन बल्ब में प्लाज्मा होता है। तो यहाँ पे देखिए आपका इस टाइप से क्वेश्चन दिया हुआ है, दो कथन दिए हुए हैं आपको, किसके बारे में, प्लाज्मा के बारे में, और उस पर आपको पूछा गया है कि इस पे आपका कौन सा सही है कौन सा गलत है पूछा जा रहा है। केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों सही है, ना तो केवल ए, ना तो एक ना ही दो आपका सही है। तो ये चीज आपसे बोली जा रही है। ऑप्शन आपने अच्छे से देख लिया है। देखिए आपको अपने मार्क्स यहाँ पे काउंट करने कितनों के आंसर आप सही दे पा रहे हो, मैं आपको आंसर बताते रहूंगा। उससे पहले आपको सोच लेना कि मेरा आंसर ये है और आपके कितने सही कितने गलत हो रहे हैं वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और इस सीरीज को अगर आपको चालू रखना है तो इस सीरीज को आपको इस पे आपके कमेंट बॉक्स में लिख देना है कि आपको इस सीरीज को चालू रखवाना है। तो बात करेंगे देखिए आपका जो प्लाज्मा है वो आपका यहाँ पे क्या होता है, देखिए अत्यधिक ऊर्जा वाला होता है, बिल्कुल राइट है। और यहाँ पे देखिए उत्तेजित भी होता है, बहुत सही है। यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन, ये आपका ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट हो गया। अब बात करेंगे ये कण आयनीकृत गैस के रूप में होते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। और यहाँ पे देखिए फ्लोरोसेंट ट्यूब और नियॉन बल्ब में प्लाज्मा होता है, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पे आपका दोनों ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपका देखिए आपका ए और बी यहाँ पे जो कि आपका सी ऑप्शन है, एक और दो यहाँ पे सही हो जाते हैं। अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके पास दिया हुआ है, निम्नलिखित कणों में से किन कणों के बीच सबसे कम आकर्षण बल होता है। तो सबसे कम आकर्षण बल की बात की जा रही है तो ठोस में होता है सबसे कम, या फिर गैसों में होता है, या द्रवों में होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो सभी लोगों को इसका आंसर पता होगा, सबसे कम आकर्षण बल किसमें होता है आपका, देखिए गैसों में होता है। सबसे ज्यादा कणों के बीच में जो गैपिंग रहती है वो किसकी रहती है आपकी, गैसों की रहती है। अब बात करेंगे इस पे आपको सीरीज पूछा जा सकता है कि सबसे ज्यादा किसमें रहती है, फिर बीच में किसमें, फिर सबसे कम किसमें। तो अब देखिए इसका आंसर तो आपका बी हो गया। अगर इस तरीके से पूछा जाता है तो सबसे पहले आपकी होती है ठोसों में, तो ए में सबसे ज्यादा हो जाएगी। उसके बाद बात करें तो द्रवों में, उसके बाद बात करें तो यहाँ पे गैसों में, तो इस तरीके से ये आपकी सीरीज बनती है यहाँ पे ए ग्रेटर देन सी और सी ग्रेटर देन आपका यहाँ पे बी। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको भी पूछा जा सकता है। और देखिए ऐसे क्वेश्चन आपसे वहाँ पे अगर दूरसंचार की बात करें तो वहाँ पे पूछे गए थे, और इस बार भी आपका लैब असिस्टेंट हो चाहे आपका वन दरोगा हो, इस टाइप के क्वेश्चन वहाँ पे बन सकते हैं। वन दरोगा में भी आपके ऐसे क्वेश्चन यहाँ पे बने थे। अब बात करेंगे देखिए जो वन दरोगा की आपकी सीरीज है, जो आपकी प्रैक्टिस सेट यहाँ पे प्रीवियस ईयर की कराई दी जा रही थी, तो वो भी आपकी चालू रहने वाली है। अभी हम इसके साथ साथ में वो भी यहाँ पे देखते रहने वाले हैं। अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, तो दो, दो नंबर आपके क्वेश्चन हो चुके हैं। यहाँ पे तीसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, किसी ठोस का सीधे गैसीय अवस्था में बदलना क्या कहलाता है बोला जा रहा है, तो उसको आपका वाष्पन बोला जाता है या ऊर्ध्वपातन बोला जाता है, संघनन या फिर आपका संगलन। तो यहाँ पे देखिए इन चारों के बारे में आपको यहाँ पे देखिए जो फिजिक्स का चैप्टर वाइज क्लासेस हैं जिसमें आपको पूरा बता रखा है कि किसमें कौन सा आपका होता है, केमिस्ट्री में भी बता रखा है, फिजिक्स में भी ये चीज आपकी बता दी गई थी। तो यहाँ पे देखिए किसी ठोस का सीधे गैस में बदलना आपका क्या बोला जाता है, तो इसका बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा ऊर्ध्वपातन। देखिए आप तो बी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है ऊर्ध्वपातन से ही क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे आपका निम्नलिखित में से ऊर्ध्वपातन पदार्थ कौन सा है पूछा जा रहा है, तो अमोनियम क्लोराइड और यहाँ पे नेफ्थलीन है या फिर ए और बी दोनों है या इनमें से कोई नहीं। अब देखिए इसमें बहुत लोग क्या गलती करते हैं, सीधे सीधे आपने नेफ्थलीन देख लिया तो यहाँ पे कपूर देख लिया तो पूरा यहाँ पे बी ऑप्शन को राइट आंसर करके आगे चले जाते हैं। तो देखिए आपका मेन आपको याद रखना है अमोनियम क्लोराइड, ये भी आपका एक ऊर्ध्वपातन होता है, इसमें भी आपका ये भी आपका क्या होता है, ठोस से सीधा गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाता है अमोनियम क्लोराइड। तो यहाँ पे इसको आपको अच्छे से याद रखना है, इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। कभी कभी आपको देखिए ऑप्शन में मिलता है यहाँ पे आपका निम्न में से कौन सा इसमें किसमें आपका ऊर्ध्वपातन नहीं होगा, तो बहुत लोग वहां पे गलती करते हैं अमोनियम क्लोराइड पे यहाँ पे टिक कर देते हैं, तो इस पे भी होता है आपका ऊर्ध्वपातन। तो यहाँ पे आपके देखिए सी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसी क्वेश्चन आपको आगे देखने को मिलने वाला है जिसमें आपका किसमें नहीं होता है ये पूछा गया है, तो सी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर है। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, देखिए अब यहाँ पे आपको आंसर भी दिख गया है। वाष्पीकरण वह प्रक्रम है जिसमें जल वाष्प बदलता है। जल वाष्प में आपका कहां पे बदलता है, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे। अब देखिए जल वाष्प में आपका वाष्पीकरण के बारे में पूछा जा रहा है, अपने क्वथनांक पे बदलता है, अपने क्वथनांक से कम ताप पर या कमरे के ताप पे। तो बहुत लोग गलती करते हैं अपने क्वथनांक पे यहाँ पे राइट कर देते हैं, बहुत लोग यहाँ पे हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड देख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, जो कि आपका क्या है, अपने क्वथनांक से कम ताप पर ही आपका बदलता है, किसमें आपका जलवाष्प में। अगले क्वेश्चन की बात बात करेंगे यहाँ पे देखिए आपका निम्नलिखित में से तापमान का एसआई मात्रक के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, तो ऑप्शन है आपके पास फ़ारेनहाइट है, सेल्सियस है, पास्कल है या फिर केल्विन है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, इसमें भी बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहता है, तो केल्विन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, यहाँ पे देखिए आपका निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसे तरल पदार्थ कहते हैं। अब देखिए तरल पदार्थ किसे बोला जाता है ये पूछा जा रहा है आपका, तो देखिए आपका ठोस यहाँ पे सॉरी गैस और द्रव में, गैस और द्रव को बोला जाता है, द्रव और गैस को बोला जाता है, ठोस और गैस को बोला जाता है, या ठोस द्रव गैस तीनों को आपका तरल पदार्थ बोला जाता है। तो यहाँ पे देखिए आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। तो बी ऑप्शन जो कि आपका क्या है यहाँ पे द्रव व गैस को यहाँ पे आपका क्या बोला जाता है, तरल पदार्थ बोला जाता है।
अगला क्वेश्चन आपके पास देखिए, आंसर देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे रसोई घर में प्रयोग करते हैं? तो एलपीजी को किया जाता है, एमआईसी को किया जाता है, सीएनजी को किया जाता है, इन सभी को किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए आपका एलपीजी यहाँ पे ए ऑप्शन में है, तो ए ऑप्शन है आपका लिक्विड पेट्रोलियम गैस, यहाँ पे इसको आपका राइट आंसर बोला जाएगा, तो यही आपका ए ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, यहाँ पे देखिए आपका अगला क्वेश्चन दिया है, वाहनों के प्रयोग की जाने वाली, देखिए आपका वाहनों में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे एलपीजी की जाती है, एमआईसी की जाती है, सीएनजी की जाती है, या ये सभी आपका। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, सभी लोगों को पता होगा सीएनजी, यहाँ पे सी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करेंगे बर्फ के गलनांक की बात की जा रही है, तो बर्फ का गलनांक कितना है सभी लोगों को पता होगा। ए ऑप्शन दिया है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, दो सौ तिहत्तर केल्विन दिया हुआ है, तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर आपका यहाँ पे दिया हुआ है तीन सौ तिहत्तर केल्विन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा दो सौ तिहत्तर केल्विन यहाँ पे, जो कि आपका कितना होता है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड आपका होता है। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं, यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है आपका, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है, चाहे आप एसएससी रेलवे के एग्जाम देंगे तो वहां पे आपको बहुत बार ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाला है। तो देखिए गर्मियों में घड़े का जल निम्नलिखित प्रक्रमों में से किसके कारण यहाँ पे ठंडा हो सकता है? तो परासरण द्वारा होता है, विसरण द्वारा होता है, वाष्पोत्सर्जन द्वारा होता है, या फिर वाष्पन द्वारा होता है। बहुत लोगों को कंफ्यूजन भी होता है इस क्वेश्चन में आपका। तो इस पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, वाष्पन की हेल्प से ही वो आपका यहाँ पे क्या रहता है, ठंडा रहता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसको शुष्क बर्फ बर्फ बोला जाता है? तो यहाँ पे शुष्क बर्फ किसको बोला जाता है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को, द्रवित CO2 को, या फिर या ठोस सीओ को, कार्बन मोनोऑक्साइड को बोला जा रहा है, या फिर आपका इनमें से कोई नहीं। तो सभी लोगों को इसका आंसर पता होगा, काफी बेसिक सा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को आपका क्या बोला जाता है? शुष्क बर्फ यहाँ पे बोला जाता है। तो आशा करता हूं आपके जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन मैं बता रहा हूं आपके सही होते जा रहे होंगे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से कौन सल्फर तथा कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण है? तो ये बोला जा रहा है यहाँ पे आपका, देखिए क्वेश्चन थोड़ा अलग लेवल का है, बहुत लोग इसको गलत कर देते हैं, तो आपको इसको अच्छे से देख लेना है। तो यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सल्फर तथा कार्बन डाइऑक्साइड का यहाँ पे मिश्रण है बोला जा रहा है। तो समांगी तथा टिंडल यहाँ पे प्रभाव को नहीं दर्शाता है, समांगी तथा टिंडल प्रभाव को नहीं दर्शाता है, विषमांगी होता है या फिर टिंडल प्रभाव को नहीं दर्शाता है, समांगी तथा टिंडल प्रभाव को दर्शाता है, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, जो कि आपका क्या है, समांगी तथा टिंडल प्रभाव को ये नहीं दर्शाता है। तो ए ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करेंगे थर्टीन नंबर क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, देखिए निम्नलिखित में से कौन समुद्री जल से नमक प्राप्त किया जाता है? देखिए किस विधि द्वारा यहाँ पे समुद्री जल से यहाँ पे नमक लिया जाता है ये बोला जा रहा है। तो देखिए नाइन्थ का क्वेश्चन है, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत बार देखने को मिलेगा आपको। तो वाष्पीकरण द्वारा करते हैं, प्रभाजी आसवन द्वारा करते हैं, या फिर क्रोमेटोग्राफी द्वारा, या अपकेंद्र विधि द्वारा। तो यहाँ पे आपको सभी लोगों को पता होगा, इसका राइट आंसर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा, वाष्पीकरण द्वारा यहाँ पे किया जाता है।
समुद्री जल से यहाँ पे नमक को अलग करते हैं। अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन आपका थर्टीन नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन ऊर्ध्वपातन पदार्थ नहीं है? इसके बारे में पहले चर्चा कर चुका हूं मैं। तो यहाँ पे देखिए आयोडीन का आपको पता चल गया है यहाँ पे, अमोनियम क्लोराइड आपको पता है कि है यहाँ पे, कपूर का आपको पता है कि है यहाँ पे। तो अब यहाँ पे देखिए आपका कौन सा नहीं है, तो बेंजीन यहाँ पे बी ऑप्शन जो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। बेंजीन यहाँ पे क्या होता है, ऊर्ध्वपातन पदार्थ यहाँ पे नहीं होता है। अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है देखिए यहाँ पे आपका पृथक्करण फलन का उपयोग करते हैं किसको अलग करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए किसको अलग करने के लिए पृथक्करण फलन का उपयोग किया जाता है ये पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, जो कि आपका क्या है, दो अघुलनशील द्रवों को यहाँ पे अलग करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन दिया है, लोहे की पिने हैं, बालू है और अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण घटकों को अलग अलग करने के लिए यहाँ पे किस प्रक्रम का सही उपयोग किया जाएगा। तो देखिए आपका इन तीनों का यहाँ पे मिश्रण किया गया है, तो इसमें से किस प्रक्रम द्वारा इनको अलग अलग कर सकते हैं, विलयन बनाना, फिर छानना और फिर चुंबकीय पृथक्करण करना। ए ऑप्शन में आपको ये दिया है। दूसरा दिया हुआ है आपको चुंबकीय पृथक्करण करना फिर, और उसके बाद फिर विलयन बना के छानना। तीसरा ऑप्शन है चुंबकीय पृथक्करण और ऊर्ध्वपातन। चौथा ऑप्शन आपके पास विलयन बनाना, फिर आसवन व चुंबकीय पृथक्करण। तो देखिए आपका क्या क्या है वहां पे दिया हुआ है। देखिए आपका सबसे पहले दिया है लोहे की पिन है, तो आपको सीधे सीधे देख रहा है कि इसको आपका चुंबकीय पृथक्करण से इसको हम अलग कर सकते हैं। चुंबकीय पृथक्करण से क्या कर लेंगे हम, यहाँ पर पिनों से बालू अलग हो जाएगा, पिन अलग हो जाएंगे। एक साइड पे आपको यहाँ पे अभी पिन मिलने वाले हैं, तो पिन आपको मिल जाएंगे किससे, चुंबकीय पृथक्करण से। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे बालू और अमोनियम क्लोराइड है, तो अमोनियम क्लोराइड को आपको पता है कि यहाँ पे ऊर्ध्वपातन द्वारा अलग हो जाता है, तो ऊर्ध्वपातन करेंगे तो यहाँ पे अमोनियम क्लोराइड अलग हो जाएगा, बालू अलग हो जाएगा और लोहे की पिनें आप चुंबकीय पृथक्करण से अलग कर चुके हैं। तो कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा यहाँ पे, देखिए सी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका क्या है, चुंबकीय पृथक्करण और ऊर्ध्वपातन से ये अलग कर सकते हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपको सोचना है और वहां पे करना है। अगला क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से कौन गर्म करने पर संतृप्त विलयन में परिवर्तित हो जाता है। तो किसको हम संतृप्त बना सकते हैं गर्म करके, तो अति संतृप्त को कर सकते हैं, असंतृप्त को कर सकते हैं, अपघटित को या फिर तनु विलयन को। तो सभी लोगों को इसका आंसर पता होगा, केमिस्ट्री क्लास में आपको पूरा अच्छे से बता रखा है। ए ऑप्शन इसका आपका right answer, sorry B option इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका क्या है, असंतृप्त को अगर हम गर्म करें तो उसको हम संतृप्त बना सकते हैं। तो बी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। देखिए आपका निम्नलिखित में से कौन टिंडल प्रभाव प्रदर्शित नहीं करता है, ये पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए नहीं करता है सबसे पहले पूछा जा रहा है, ये आपको करता है नहीं लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए वास्तविक विलयन करता है, सॉरी नहीं करता है, या फिर निलंबन नहीं करता है, या फिर कोलाइड विलयन आपका नहीं करता है। तो यहाँ पे देखिए आपका ए ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका क्या है, वास्तविक विलयन है, जो कि आपका टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित नहीं करता है, और बाकी जो निलंबन और कोलाइड है ये आपका करते हैं।
अब देखिए अंतिम क्वेश्चन है, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए क्रोमेटोग्राफी का प्रयोग करते हैं तो किस चीज के लिए किया जाता है? आपका ऑप्शन ए दिया हुआ है डाई में रंगों को अलग करने के लिए, प्राकृतिक रंगों से लवणों को अलग करने के लिए, या फिर रक्त से नशीले पदार्थों को दूर करने में, या फिर उपयुक्त सभी में। तो यहाँ पे देखिए आपको ए ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका क्या है, आपका डाई से रंगों को अलग करने में आपका क्रोमेटोग्राफी का यूज किया जाता है। कैसे करते हैं इसका नाइन्थ क्लास में पूरा यहाँ पे इसका सार दिया हुआ है, नाइन्थ के पहले चैप्टर या दूसरे चैप्टर में आपको ये पूरा मिलने वाला है। तो इस तरीके से देखिए आपके 20 क्वेश्चन हो चुके हैं, कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। 15 प्लस आ रहे हैं तो आप काफी अच्छी तैयारी कर रहे हैं। एग्जाम आपका देखिए आपका मई में एग्जाम, फर्स्ट वीक में ही मई में आपका एग्जाम होने वाला है लैब असिस्टेंट का। साथ ही आपकी बात करें कनिष्ठ सहायक की भी आपको डेट मिल चुकी है, और वही आपका वन दरोगा का एग्जाम अप्रैल या मई तक आपका कंफर्म होने वाला है। उसके लिए जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकलेगा आपको बता दी जाएगी। तो देखिए आपको वीडियो को शेयर करना है, पसंद आई तो लाइक करना है, साथ ही आपको Telegram group से ज्वाइन, ज्वाइन हो जाना है। और बात करें प्लेलिस्ट की तो प्लेलिस्ट आपको पूरी देख लेनी है, काफी महत्वपूर्ण रहने वाली है। अगर आप दूरसंचार का पेपर देखेंगे या फिर आपको, अ, इससे पहले जो वन दरोगा का पेपर हुआ था उसको देखेंगे तो काफी जो साइंस के क्वेश्चन है वो वहां से पूछे गए हैं, तो आपको अच्छे से देख लेना है, काफी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फिर मिलता है अगली वीडियो में, थैंक यू सो मच।